नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूंगा कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के अपडेट के बारे में और इस वीडियो में जो जो कंपनीज के बारे में डिस्कशन करूंगा वो सारे कंपनीज के टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स भी आपको मैं शेयर करूंगा, जो आपको बहुत सारे डेटा सिखाएंगे को जिसके माध्यम से आप खुद इंडिपेंडेंट स्विंग ट्रेडिंग्स कर सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर सकते हैं और साथ ही साथ आप TELEGRAM को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे एज ए लर्निंग पर्पस में सारे डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा AARTI DRUGS के बारे में। देखिए, AARTI DRUGS एक ऐसे कंपनी है जिसके बारे में बात करूं तो इसका मार्केट कैप 5200 करोड़ के आसपास है और एक ड्रग्स मतलब एक फार्मास्यूटिकल एपीआई के हिसाब से काम करते हैं। देखिए इसका प्रोडक्ट क्या है, आप खुद ही देखिए। कंपनी का प्रोडक्ट है कि manufacturing and selling active pharmaceutical ingredient. जो फार्मास्यूटिकल मतलब एपीआई जो है, मतलब एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो प्रोडक्ट है उसी के ऊपर कंपनी काम करते हैं। और दूसरी पॉइंट क्या है, कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर काम करते हैं। जो दोनों सेक्टर अभी स्लो डाउन में है और इस स्लो डाउन होने के चलते ही कंपनी के ऊपर भी आज यह प्रेशर देखने को मिला है। कितना प्रेशर है, चलो वो मैं आपको सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट में दिखा देता हूँ। देखिए कंपनी का जो सेल्स है 550 करोड़ के आसपास था, वो इस बार बढ़ चुके बढ़ के हो चुके 590 करोड़ के ऊपर। तो यहाँ पे तो ठीक ठाक दिखा। तो कंपनी के जो सेल्स का जो डिटेल्स है वो और भी आपको बात करूँ तो पिछले क्वार्टर्स के तुलना से कंपनी का सेल्स डिटेल्स कम हो चुके हैं। इसका मतलब पिछले बार के तुलना से कंपनी का सेल्स डाउन हो चुके हैं और एक्सपेंस भी कंपनी क्या किया, खुद को कंट्रोल में रखा है और इसलिए कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 26 करोड़ से बन चुके 40 करोड़, मगर पिछले क्वार्टर को कंपनी बीट नहीं कर पाया। तो कंटिन्यूसली कंपनी खुद को प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है, यही सबसे बड़ी बात है। और कंपनी के साथ साथ कंपनी का ईयर लो ईयर बेसिस के बारे में बात करूँ तो कंटिन्यूसली कंपनी खुद को प्रॉफिट को इंक्रीज करता जा रहा है। बीच में थोड़ा सा कम मतलब ज़्यादा हुआ था, अभी कंपनी फिर से थोड़ा सा कम हुआ और इस कम होने के पीछे मैं तो कारण बोल ही चुका हूँ। फार्मास्यूटिकल और केमिकल इंडस्ट्रीज के ऊपर जो जो कंपनीज काम कर रहा है उसके ऊपर प्रेशर तो दिखेगा ही। और रही बात कंपनी का पी रेशियो में, पी रेशियो में जो करेक्शन देखने को मिला, एक टाइम कंपनी का पी रेशियो चला गया था 41 के आसपास और आज कितना पी रेशियो है, आज कंपनी के पी रेशियो 31 के आसपास है। तो जो पी रेशियो यहाँ पे बन रहा है वो एवरेज पी रेशियो के हिसाब से 23 है। तो इसका मतलब कंपनी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है, तो थोड़ा सा और भी करेक्शन होने का चांसेस हो सकता है। ऐसे देखिए फाइनली होगा कि नहीं होगा वो तो अलग बात है। तो थोड़ा सा एवरेज पी रेशियो के हिसाब से थोड़ा सा हायर लेवल में है, तो कभी ना कभी करेक्शन हो भी सकता है। तो ओवरऑल कंपनी का जो बैलेंस शीट है वहाँ पे एक चीज़ देखेंगे तो कंपनी का रिजर्व लगातार बढ़ा, कंपनी का शेयर कैपिटल 12 से छब्बीस के अंदर हुआ, उसके बाद करीबन 90 के ऊपर चला गया।
कंपनी का कर्जे के बारे में बात करूँ तो कंपनी इस बार कर्जा लिया और इस कर्जे लेने के पीछे कारण दो है। पहली बात, कंपनी का जो ट्रेड्स पेबल है उसको पेमेंट्स भी करना है 419 करोड़ के आसपास, और उसके साथ साथ कंपनी ट्रेड रिसीव भी किया कितना, 800 करोड़ के आसपास। जब ट्रेड रिसीव किया और पेमेंट भी करना है तो थोड़ा सा पैसा तो उधार लेना ही पड़ेगा। तो उधारी जो लिया मतलब कर्जा जो लिया वो किस बेसिस में लिया, आज देखा है तो शॉर्ट टर्म के लिए लिया, लॉन्ग टर्म के लिए उतना कर्जा नहीं लिया, शॉर्ट टर्म के लिए ही कर्जा लिया गया। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं एक ही बात कहूँगा कि कंपनी में जो यहाँ पे ग्रोथ है वो ग्रोथ कुछ इस तरीके से देखने को मिला है। और आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहते हैं तो एज ए इन्वेस्टर क्या कर रहे हैं वो देख लीजिए। देखिए इन्वेस्टर धीरे धीरे करके खुद का होल्डिंग्स को बढ़ा रहा है। एफ एस ने थोड़ा सा स्टेक बेचा, उतना नहीं बेचा और उतना होल्डिंग्स भी नहीं है। तो बाकी प्रोमोटर और एफ एस के सॉरी पब्लिक के पास ही होल्डिंग्स है। चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो मैंने आपको कुछ डेट मेंशन किया था। आपको मैं ये बताया था कि कंपनी का जो लॉन्ग टर्म जर्नी है, इस जर्नी में एक चीज़ मुझे देखने को मिला कि मैं सोच रहा था कि यहाँ पे एक शोल्डर बना था, उसके बाद यहाँ पे एक आ, फिर से शोल्डर बना, फिर से एक बिग कप बना और सॉरी एक हेड बना, और मेरे हिसाब से यहाँ पे एक शोल्डर बनाएगा, उसके बाद ब्रेकआउट होगा। मगर उल्टा ही हो गया, यहाँ पे डायरेक्टली ब्रेकआउट हो गया और गैप अप में ओपन हुआ और एक अच्छा खासा टारगेट जो लेवल्स था एक प्रीवियस स्विंग हाई का, उस स्विंग हाई को और स्विंग रेजिस्टेंस को वो टच किया। तो स्विंग रेजिस्टेंस जो था, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंपनी बार बार रिटेस्ट करने के बाद एक बिग फॉल देखने को मिला था। तो मेरे हिसाब से करेक्शन वो हो सकते हैं। अगर करेक्शन होकर यहाँ पे फिर से एक पैटर्न्स क्रिएट किया तो मेरे हिसाब से जो पैटर्न्स मैं ढूंढ रहा था वो पैटर्न्स मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फिर से एक पैटर्न्स यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। यहाँ पे एक दो, यहाँ पे देखिए एक बार शोल्डर, फिर से शोल्डर और फिर से शोल्डर, तीन बार शोल्डर बनने के बाद एक बिग हेड, और उसके बाद मुझे लगता है यहाँ पे शोल्डर क्रिएट करेगा और एक बड़ा सा टारगेट मिल सकता है। तो उस दिन के लिए मैं इंतजार करूंगा, फिलहाल के लिए कोई भी एंटी लेवल्स नहीं है, उसके लिए इंतजार करना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ जिसका नाम है राजेश एक्सपोर्ट। मैं इस कंपनी के ऊपर बहुत बार आपको वीडियो बना के मैं बार बार यही मेंशन कर रहा हूँ कि इस कंपनी के ऊपर अपकमिंग कुछ ईयर्स में अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस है। देखिए आप कहेंगे सर क्या आप इस कंपनी का प्रमोशन कर रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं। आपको मैं वीडियो शुरू करने से भी बोल चुका हूँ, जब शुरू किया तब भी मैं बोल चुका हूँ, मेरा कोई भी शेयर के ऊपर कोई भी रिकमेंडेशन नहीं होता। मैं जो जो खुद जिस शेयर के ऊपर इन्वेस्टमेंट करके रखा हूँ और मैं जो जो कंपनीज के ऊपर एज ए ट्रेडिंग पर्पस में काम कर रहा हूँ और काम करूँगा वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ एज ए एजुकेशन पर्पस में। आपको सीखना है तो कंटिन्यू करिए, अगर आपको सीखना नहीं है, आपको खुद पता है तो आप इस वीडियो से एग्जिट भी हो जाइए, क्योंकि आपको कुछ मतलब नहीं बनेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे राजेश एक्सपोर्ट के बारे में बात करूँ तो कंटिन्यूसली कंपनी का जो रेशियोज है वो मुझे बेस्ट लेवल में देखने को मिला। आर ओ सी आर ओ तो ठीक है, एवरेज लेवल के आसपास है।
और कंपनी का पी रेशियो कंपनी की इंडस्ट्री पी रेशियो से बहुत कम है। और सबसे बड़ी बात आप जानते हैं, इस कंपनी गोल्ड को माइनिंग से लेकर रिफाइनिंग से लेकर मैन्युफैक्चरिंग से लेकर सोल्ड मतलब रिटेल स्टोर में सेल्स तक लेकर कंपनी अकेले करते हैं। और कंपनी में मुझे जो खासियत लगा, company all over globally market में thirty percent market share company अकेला लेकर रखा है, वो भी गोल्ड मैन्युफैक्चरिंग और माइनिंग में। तो सोचिए थर्टी परसेंट अकेला मार्केट कैप्चर लेकर रखा है तो उस कंपनी में ग्रोथ होने का चांसेस कितना बड़ा है। तो देखिए सोने का दाम कभी भी कम नहीं होता, थोड़ा सा कम भी हुआ तो फिर से वो रिकवरी कर लेंगे। तो नेट इनकम जो है चौदह सौ करोड़ के आसपास है और कंपनी में दम कितना है वो मैं आपको दिखा दूं। देखिए कंपनी के सेल्स डबल के आसपास हो चुके हैं इस बार, और कंपनी एक्सपेंस को कंट्रोल किया। और उसके बाद देखिए कंपनी का प्रॉफिट कितना हुआ, दो सौ सत्तर करोड़ से बन चुके तीन सौ करोड़। आप कहेंगे सर सेल अस्सी हजार पचासी हजार करोड़ हो चुके थे और कंपनी का एक्सपेंस इतना बड़ा क्यों? क्योंकि देखिए कंपनी का सबसे ज़्यादा एक्सपेंस कहाँ पे हो रहा है वो देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको जो प्रॉब्लम्स होता है ना वो कुछ आपको देखने को मिलेगा मटेरियल कॉस्ट। मटेरियल कॉस्ट मतलब जो इस कंपनी का सबसे ज़्यादा खर्चा है मटेरियल कॉस्ट, मतलब जो गोल्ड को जो माइनिंग करते हैं उसमें ही सबसे ज़्यादा कंपनी का कॉस्टिंग लगता है, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंस होता है माइनिंग करने में, रिफाइनिंग के बाद मैन्युफैक्चरिंग में, सारे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा है तो मटेरियल जो है इसका जो रॉ मटेरियल है वो गोल्ड है, उसके ऊपर ही सबसे ज़्यादा कॉस्ट लगते हैं और उसके चलते कंपनी के ऊपर प्रेशर बनता है। फिर भी सारे प्रेशर को क्लियर कट करने के बाद भी कंपनी देखिए हाईएस्ट सेल्स इस बार किया, मतलब पिछले बार के तुलना से, पिछले साल के तुलना से प्रॉफिट अच्छा खासा किया। तो प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस चार सौ करोड़ से बन चुके पंद्रह सौ crore year of year basis, और नेट प्रॉफिट देखिए तीन सौ पचास करोड़ से बन चुके हैं चौदह सौ करोड़। तो टैक्सेस पेमेंट करने के बाद कंपनी का अच्छा खासा प्रॉफिट भी बना। तो रही बात कंपनी के आ, सेल्स का ग्रोथ कितना शानदार है, प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ा सा करेक्शन हुआ और रिटर्न ऑफ इक्विटी भी एवरेज के आसपास है। तो कंपनी कुछ खास परफॉर्मेंस लास्ट तीन साल में नहीं दिया, सॉरी लास्ट पाँच साल में नहीं दिया। मेरे हिसाब से वो खास परफॉर्मेंस का टाइम आर आ चुके हैं, तो धीरे धीरे करके वो परफॉर्मेंस दिखाएगा। अभी रही बात इस कंपनी के चार्ट पैटर्न्स का, तो उसके बारे में डिस्कशन करूँ तो मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ। यहाँ पे एक रेंज के बारे में बात करूँ तो कंपनी देखिए एक रेंज के ऊपर बहुत बार ट्रेड दे चुके हैं, एक बार नहीं company four times, sorry first time, second, third time, fourth time और फिफ्थ टाइम टारगेट दे चुके हैं। तो ये जो टारगेट रेशियो है वो कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं है, फोर्टी परसेंट के ऊपर टारगेट है। तो सोचिए करंट जो प्राइस है वहाँ पे उसी रेंज को फिर से टच किया, इसका मतलब करंट प्राइस से अगर मैं टारगेट लेवल तक अगर आपको मार्किंग करके दूँ तो ऑलमोस्ट फोर्टी सेवन परसेंट का टारगेट मिल सकता है। तो मैं तो एंटी ऑलमोस्ट ले चुका हूँ, हाँ, आप प्लीज़ स्टडी करके काम करना, ब्लाइंडली इस कंपनी के ऊपर निवेश मत कर देना कि हाँ सर ने एंटी लिया और पहले भी इस तरीके से एंटी लेवल मिला था तो मैं एंटी ले लूँगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं प्रीवियस डेटा के आधार के हिसाब से मैंने एंटी लिया और मैं गलत भी जा सकता हूँ और मेरा स्टॉप लॉस भी है, उस स्टॉप लॉस को मैं फॉलो करके चल, चलता हूँ। अगर आपको स्टॉप लॉस किस बेसिस में काम करना है और कहाँ पे स्टॉप लॉस में लगा लगाता हूँ वो जानना है तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, जहाँ पे मैं सारे अपडेट्स आपके साथ शेयर करता हूँ।
नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है बीएसई लिमिटेड। देखिए बीएसई एक ऐसा कंपनी है जो इंडिया के सबसे पुराना एक्सचेंज है और साथ ही साथ वर्ल्ड के टॉप टेन एक्सचेंज के हिसाब से भी इस कंपनी का नाम देखने को मिल जाते हैं। तो इस कंपनी का मार्केट कैप सिर्फ ग्यारह हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास है। उस कंपनी का खासियत यही है कि इंडियन मार्केट अभी भी two point five zero percent के लोग परसेंटेज के लोग अभी stockmarket में निवेश करते हैं और जहाँ पे यूएस में फिफ्टी फाइव परसेंट के लोग stockmarket में निवेश करते हैं। तो कितना बड़ा फर्क है आप देख सकते हैं। तो इस फर्क का अगर twenty two point five zero से अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट भी हो गया ना तो इंडिया का इकोनॉमी के लिए कहाँ से कहाँ जाएगा आप सोच नहीं सकते। उसके साथ साथ जो बीएसई है, जो बीएसई है वो एक पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, सबसे ज़्यादा फायदा इसी को मिलेगा क्योंकि पाँच हज़ार से भी ज़्यादा कंपनीज इसमें लिस्टिंग है। तो बहुत ज़्यादा इकोनॉमी के लिए ग्रोथ होगा तो बहुत सारे नया नया कंपनी मार्केट में लॉन्च होंगे और वो भी stockmarket में खुद को पार्टिसिपेट करेंगे, खुद का से, मतलब हिस्सेदारी शेयर मार्केट में भी लिस्टिंग कराएगा, तो उसका भी डायरेक्टली फायदा होगा और स्टॉक एक्सचेंज का भी फायदा होगा। तो मैं इस कंपनी के ऊपर बहुत बुलिश हूँ क्योंकि डेप्थ जीरो है, इनकम भी शानदार है और कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट भी दिखा दूँ तो कंपनी कंटिन्यूसली खुद का प्रॉफिट को वो लगातार ग्रोथ करते जा रहा है। देखिए पिछले कोई भी क्वार्टर आपको ऐसे नहीं दिखेगा जहाँ पे कंपनी प्रीवियस ईयर को बीट नहीं कर पाया। तो कंपनी के देखिए एक्सपेंस भी कंट्रोल में है, कंपनी का नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा देखने को मिला। तो इस बार कंपनी हाईएस्ट प्रॉफिट दिखा है साढ़े चार सौ करोड़ के आसपास। आप कहेंगे सर ऐसा क्या हो गया कि साढ़े चार सौ करोड़ प्रॉफिट हो गया? देखिए कंपनी को ऐसे कुछ भी नहीं हुआ। मैं आ, मैं साढ़े चार सौ करोड़ प्रॉफिट नहीं देखूंगा, मैं ऑब्वियसली ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो एक सौ चौदह करोड़ के आसपास मुझे प्रॉफिट देखने को मिला। तो हाईएस्ट प्रॉफिट क्यों हुआ? क्योंकि कंपनी का अदर्स इनकम से साढ़े चार सौ करोड़ के चार सौ तीस करोड़ के आसपास अदर्स इनकम से कंपनी के हाथ में पैसा आया। और वो अदर्स इनकम कहाँ पे है? जो कंपनी अलग जगह पे इन्वेस्टमेंट करके रखे थे, कोई इस तरीके से जगह से कंपनी को एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिला। तो इसको आपको नहीं देखना है, आप सिर्फ ये देखिए कंपनी का प्रॉफिट अच्छा खासा हुआ, कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न भी दिया, धमाका रिटर्न दिया और sales growth, profit growth, return of equity अभी भी वीकनेस में है, तो धीरे धीरे करके वो रिकवरी भी करेगा। एज ए इन्वेस्टर यहाँ पे दिखेगा नहीं, कैश फ्लो तो आपको नेगेटिव दिखेगा ही। और बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो रिजर्व लगातार बढ़ते गए, कंपनी एक रुपया भी कर्जा नहीं लिया, फिक्स एसेट बढ़ता चला गया। और रही बात कंपनी के चार्ट पैटर्न्स का, तो उसके बारे में बात करूँ तो मैंने आपको कुछ लेवल्स मेंशन किया था। पहले जो लेवल्स था मैं आपको ये बताया था कि कंपनी इस रेंज को तोड़ने के बाद एक यहाँ पे अगर रिटेस्ट करे तो एक बड़ा सा धमाका दिखेगा। फर्स्ट लेवल रहेगा यहाँ तक 879 तक और उसके बाद सेकेंड लेवल रहेगा 997 तक, क्योंकि ये जो रेंज है, ये जो रेंज है इस रेंज को कंपनी कवर करेगा। और इसको कवर करने के बाद एक बड़ा सा मुझे तो एक बड़ा टारगेट लेना है, तो मैं बड़ा टारगेट के लिए इंतजार क्यों इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो एक बिग कप बनेगा और उसके बाद एक छोटा सा हैंडल क्रिएट होगा मेरे हिसाब से। उसके बाद अगर एंट्री हुआ तो सोचिए कितना बड़ा टारगेट मिलेगा, करीबन करीबन 100% से भी ऊपर। तो मैं फिलहाल के लिए तो यहाँ पे छोटा मोटा तो ट्रेड लिया ले चुका था और मैंने प्रॉफिट बुकिंग भी किया।
तो मैं बड़ा टारगेट के लिए इंतजार कर रहा हूँ, जब वो मौका मिलेगा तो मैं आपके साथ भी शेयर करूँगा। तो ये था कुछ कंपनीज के डिटेल्स। और लास्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जो इंडिया के second largest power generate company है। तो इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी अच्छा खासा धमाका परफॉर्मेंस देने के बाद कंपनी का BONUS अनाउंसमेंट किया है। तो हर तीन शेयर में कंपनी आपको एक शेयर BONUS के हिसाब से देने वाला है। तो ये सारे कंपनीज की इन्फॉर्मेशन आप स्टडी करके ही काम करना, कोई मेरा बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। तो प्लीज़ किसी कंपनीज के ऊपर मेरे तरफ से कोई बाय एंड सेल का रिकमेंड मत समझना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, धन्यवाद।